Hi everyone, welcome to our channel MCBMcb. Friends, आज हम नॉर्मल सेविंग नीडल से cute, easy and grand latkans बनाएंगे। इन लटकन्स को बनाने के लिए हमने 100 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread लिया है। एक और नीडल में 6 स्ट्रैंड्स ऑफ zari thread लिया है। एक और नॉर्मल सेविंग नीडल में 2 स्ट्रैंड्स ऑफ cotton thread लिया है। उसके बाद दो Square शेप के बीड्स लिए हैं। आप चाहो तो यहाँ पे राउंड, ओवल या फिर किसी भी साइज़ के बीड्स ले सकते हैं। नेक्स्ट हमें medium size without hole rings लिए हैं। ये भी हमें दो रिंग्स लेने हैं। फ्रेंड्स, ये हमें दोनों दो दो रिंग्स लेने हैं और इन Silkthread को यूज़ करते हुए क्यूट बट ग्रैंड लटकन्स बनाएंगे। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें ये जो डोरी है, इस डोरी में इस मीडियम साइज़ रिंग को हमें पास कर लेना है। उसके बाद इस डोरी के एज को फोल्ड करते हुए हमें यहाँ पे cotton thread लेना है। जो डोरी का कलर है सेम कलर का cotton thread यूज़ करते हुए cotton thread के इस नॉट में से नीडल को पास करते एक टर्न लेना है। उसके बाद इस डोरी को नीटली पकड़ते हुए एक और दो तीन टर्न लेते हुए नॉट बनाना है। इस डोरी को हमें अच्छे से स्टिच कर लेना है। उसके बाद इन नॉट्स में से नीडल को पास कर लेंगे और अब नेक्स्ट हमें एक्स्ट्रा इस cotton thread को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, इस डोरी पे हमें रिंग को अटैच कर लिया है। उसके बाद 100 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread लेना है और एक Square शेप का बीड लेना है। इस बीड में इस इन Silkthread को हमें पास कर लेना है। इन Silkthread को नीट करते हुए ये जो डोरी पे हमने रिंग स्टिच किया हुआ है, इस रिंग में से नीडल को हमें पास कर लेना है। इन Silkthread को दोनों साइड से नीट करते हुए ये जो Square शेप का बीड है, इस बीड को हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है ऊपर की ओर। इस तरीके से फोल्ड करते हुए ये जो बीड में Silkthread है इसे दो हिस्सों में डिवाइड करते हुए सेंटर में इस Silkthread के नीडल को हमें पास कर लेना है नीटली। ये देख सकते हैं, इस तरीके से पास करते हुए दोनों साइड से इन Silkthread को हमें नीट कर लेना है और उस बीड को भी नीटली सेट करते हुए zari thread लेना है। ये डिज़ाइन इस तरीके से आएगा। इस 6 स्ट्रैंड्स ऑफ zari thread को हमें इन Silkthread के बैक साइड से पास करते हुए zari thread का ये जो नॉट है, इस नॉट में से नीडल को पास कर लेना है और एक टर्न लेना है। इसी तरीके से हमें दो तीन और टर्न्स लेने हैं। यहाँ पे ये जो zari thread है, इस zari thread को हमें थोड़ा ज़्यादा रोल करना है। ये देख सकते हैं, ये जो zari thread है इसे थोड़ा सा ज़्यादा रोल करना है। उसके बाद एक और टर्न लेते हुए नॉट बनाना है। अच्छे से टाइट नॉट बनाने के बाद सिर्फ इस zari thread में से नीडल को पास करने के बाद नेक्स्ट हमें एक्स्ट्रा इस zari thread को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, इसी तरह का एक और टसल भी हमने बनाया हुआ है।
इस टैसल को हमें लेना है। टैसल में ये जो हमने Silkthread बनाए हुए हैं, इन Silkthread को सेम डिस्टेंस पे नीटली सेट करते हुए सेम डिस्टेंस पे इन Silkthread को भी हमें कट कर लेना है। नीटली यहाँ पे इन एक्स्ट्रा Silkthread को हम ट्रिम कर लेंगे। इसी तरह से एक बार फिर से हमें इन सभी Silkthread को नीटली ट्रिम कर लेना है। फ्रेंड्स, इसी तरह का एक और लटकन भी हमने रेडी कर लिया है। आप चाहो तो इतने ही क्यूट से Silkthreadlatkan बना सकते हैं। इन लटकन्स को एक और टाइप ग्रैंड लुक देने के लिए cotton thread लेके एक नॉट डाल लिया है। उसके बाद बीड का ये जो साइड वाला पार्ट है, यहाँ से हमें नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद cotton thread के इस नॉट में से दोबारा से हमें नीडल को पास करके एक और नॉट बनाना है। इस thread को इस बीड के ऊपर अटैच कर लेना है। उसके बाद नीडल में हमें एक, दो और ये तीन स्मॉल साइज़ के तीन सिल्वर बीड्स लेने हैं। फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए इस बीड में से हमें फिर से नीडल को पास कर लेना है और इन तीनों बीड्स को ट्रायंगल शेप में लाते हुए ये जो थर्ड वाला बीड है, इस बीड में से दोबारा से नीडल को पास कर लेना है और इन बीड्स को अच्छे से टाइटली स्टिच करना है। फिर से हमें दो बीड्स लेने हैं। इन दोनों बीड्स को नीडल में इंसर्ट करने के बाद नेक्स्ट हमें फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए इस बीड में से फिर से नीडल को पास करते हुए इन बीड्स को भी ट्रायंगल शेप में लाना है। उसके बाद सेकंड वाले बीड में से नीडल को हम वापस पास कर लेंगे। अच्छे से टाइटली स्टिच करने के बाद फिर से हमें दो बीड्स लेना है और इन बीड्स को भी नीटली स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, सिर्फ स्टार्टिंग में हमें तीन बीड्स लेने हैं, उसके बाद एवरी टाइम हमें दो दो बीड्स लेने हैं और इन दो दो बीड्स को सेकंड वाले बीड में से नीडल को वापस पास कर लेना है और अच्छे से टाइट स्टिच करना है। ये जो बीड्स है, इन बीड्स को बिल्कुल भी लूज़ नहीं छोड़ना है। ये जो ऊपर वाला बीड है, इस बीड में से फिर से हमें नीडल को पास करते हुए फर्स्ट लाइन का ये जो सेकंड वाला बीड है, इसमें से भी दोबारा से नीडल को पास करते हुए यहाँ पे अच्छे से एक दो नॉट्स बनाते हुए एक्स्ट्रा इस cotton thread को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, अब ये देख सकते हैं वन साइड हमने बीड्स को स्टिच कर लिया है। इसी तरीके से इस साइड भी हमें बीड्स स्टिच करने हैं। हमें यहाँ पे गोल्डन कलर का cotton thread लेना है और इस साइड वाला ये जो कॉर्नर है बीड का, इसमें से नीडल को पास करते हुए cotton thread के नॉट में से भी दोबारा से नीडल को पास करके इस बीड को अच्छे से अटैच कर लेना है। नीडल में हमें स्टार्टिंग में तीन बीड्स लेने हैं और इन तीनों बीड्स को फिंगर में धागा टाइट पकड़ते हुए फिर से इस बीड में से नीडल को पास करते हुए ट्रायंगल शेप में नीटली स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, साड़ी और blouse cream and white colour silver zari में है, सो हमने यहाँ पे क्रीम कलर का Silkthread और सिल्वर बीड्स यूज़ करते हुए इन लटकन्स को बनाया है। आप यहाँ पे अपने पसंद के हिसाब से गोल्डन बीड्स, एंटीक बीड्स या फिर पर्ल्स भी स्टिच कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, अब आप इन सभी साड़ी कुचू मटेरियल्स को aari work materials also tailoring materials को भी ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। उस वेबसाइट का लिंक, शॉप का एड्रेस, ऑल्सो Whatsapp नंबर भी मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया है। आप डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए, उस वेबसाइट का लिंक आपको इजीली मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इसी तरीके से नॉर्मल सेविंग नीडल से मैंने और भी इजी बट ग्रैंड लटकन्स बनाए हुए हैं। उनमें से जो लेटेस्ट है उनका लिंक ऊपर आई बटन में दे दिया है। ऑल्सो लेटेस्ट ब्राइडल लटकन्स का लिंक मैंने वीडियो के एंड में भी दे दिया है। फ्रेंड्स, हमने सभी बीड स्टिच कर लिए हैं। लास्ट में हमें ये जो ऊपर का बीड है इसमें से नीडल को पास करके फर्स्ट लाइन का ये जो सेकंड वाला बीड है इसमें से भी दोबारा से नीडल को पास करते हुए इन दोनों बीड्स में से नीडल को पास करके यहाँ पे एक दो नॉट्स बनाने हैं। इसी तरह से एक बार फिर से हमें इन बीड्स में से नीडल को पास करते हुए एक और नॉट बनाना है। टाइट नॉट बनाने के बाद नेक्स्ट हमें इस बीड में से नीडल को पास करके और इन दोनों बीड्स के सेंटर में से नीडल को पास करते हुए एक और टाइट नॉट बनाएंगे। और अब लास्ट में हमें ये जो cotton thread है एक्स्ट्रा इस cotton thread को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, ये एक लटकन रेडी हो गया है। इसी तरह का एक और लटकन भी हमने रेडी कर लिया है। फ्रेंड्स, सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर थोड़े से मटेरियल्स को यूज़ करते हुए नॉर्मल सेविंग नीडल से इजी एंड ग्रैंड लटकन्स बना सकते हैं। ऑल्सो सिर्फ Silkthread और दो बीड्स को यूज़ करते हुए क्यूट सिंपल लटकन्स भी बना सकते हैं। इन दोनों में से आपको कौन से लटकन्स अच्छे लगे मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में एक नए डिज़ाइन एक नए वर्क के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.